नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूँ आपका डॉक्टर के के भारद्वाज और आप देख रहे हैं BRIJRAJ KRISHI FARM YouTube channel. दोस्तों आज आगरा स्थित जेपी होटल में जो उत्तर प्रदेश की second international buyers sellers meet का आयोजन यहाँ पर किया जा रहा है, जो कि 3 फरवरी और 4 फरवरी दो दिन चलेगी। इसमें उद्घाटन सत्र में आगरा के जिलाधिकारी माननीय भानुचंद्र गोस्वामी जी, मुख्य अतिथि माननीय कृषि उत्पादन आयुक्त श्री मनोज कुमार जी उत्तर प्रदेश सरकार, और आगरा मंडल आयुक्त श्रीमती रितु माहेश्वरी जी और श्री अंजनी कुमार श्रीवास्तव जी निदेशक हैं मंडी परिषद के, और डॉक्टर अतुल कुमार जी ये निदेशक हैं खाद्य एवं प्रसंस्करण विभाग। इन सभी के द्वारा दीप प्रज्वलित करके उद्घाटन किया गया। और इसमें जो दोस्तों इसका जो मुख्य उद्देश्य है, जो अपने अपने विचार रखेंगे और जो है किसानों को अधिक से अधिक फायदा मिले, इस स्थिति पर ये जो है कार्य करने वाले हैं। दोस्तों अभी जो है इसमें जो तकनीकी सत्र है इसके अंदर निर्यात कैसे बढ़ाया जाए, कृषि क्षेत्र में डिजिटल तकनीकों को बढ़ावा देना, digital agriculture and export promotion counselling की बैठक का आयोजन, कृषि में जल संरक्षण को बढ़ावा, वर्ल्ड रिसोर्स ग्रुप द्वारा माइक्रो इरिगेशन की जानकारी, इन सभी विषयों पर जो है चर्चा होनी है। और जो दोस्तों अभी हम सुनते हैं डॉक्टर अतुल कुमार जी द्वारा स्वागत संबोधन, इसके बाद मैं आपको इसी में बताने वाला हूं श्री रितेश पांडे जी जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं जो सिद्धि विनायक एग्रीकल्चर लिमिटेड के, वो ही बताएंगे कि आलू क्षेत्र में किस किस तरह से हम प्रगति, उनकी कंपनी प्रगति कर रही है और किसानों को कैसे कैसे लाभ पहुंचाया जाएगा। तो इसके लिए ये जो है वीडियो आप देखिए और सुनिए डॉक्टर अतुल कुमार जी को और श्री मुकेश पांडे जी को।
इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस तथा बायर सेलर मीट के इस आयोजन के अवसर पर कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे कृषि उत्पादन आयुक्त महोदय, कमिश्नर आगरा, जिला अधिकारी आगरा, मंडी निदेशक तो यहाँ उपस्थित विभिन्न संस्थानों के आए हुए प्रतिनिधिगण, विभागीय अधिकारी, एफ पी ओज तथा किसान साथियों, औद्यानिक फसलों के क्षेत्र में देश ने काफ़ी प्रगति की है। पिछले 50 सालों में जहां हम औद्यानिक फसलों के उत्पादन में दो हज़ार दो सौ पचास लाख मीट्रिक टन था, आज हम लगभग 35 लाख टन औद्यानिक फसलों का उत्पादन कर रहे हैं।
विभाग औद्यानिक फसलों के उत्पादन, गुणवत्ता युक्त उत्पादन, उसकी उत्पादकता बढ़ाने के लिए बीज किसानों को अच्छी क्वालिटी का मिले, इसके लिए राजकीय क्षेत्रों में हम आलू बीज का उत्पादन कर रहे हैं तथा आलू की अच्छी किस्मों के उत्पादन तथा आलू की उच्चतम तकनीक जो हमारे किसानों के बीच में उपलब्ध हो, इसके लिए कुशीनगर जनपद तथा हापुड़ जनपद में एक centre of excellence for potato स्थापित हो रहा है। इसके स्थापित होने से आलू के क्षेत्र में किसानों की जो फसल की उत्पादन क्षमता है, इसमें बढ़ोतरी होगी। आज हम करीब साढ़े तीन सौ मैट्रिक टन, साढ़े तीन सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर हम उत्पादन लेते हैं। इसको हम चार सौ से पाँच सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर हम पहुँच सकेंगे। उत्पादकता और गुणवत्ता अच्छी होने से हमारी किस्मों का दूसरे प्रदेश में, प्रदेश के बाहर देशों में इसका निर्यात होगा। तो गुणवत्ता बढ़ाने के लिए एक MIP scheme, micro irrigation system, जिसमें ड्रिप तथा स्प्रिंकलर सिस्टम के द्वारा किसानों के खेतों में स्थापित करके आलू या अन्य जो हमारी औद्यानिक फसलें हैं, इसका उत्पादन तो बढ़ता ही है, इसकी गुणवत्ता भी बहुत अच्छी होती है। इसको ध्यान में रखते प्रदेश में इस साल सवा लाख हेक्टेयर में ड्रिप स्प्रिंकलर सिस्टम स्थापित कराने की कार्य योजना है। इस कार्यक्रम में हम किसानों को 80 से 90 प्रतिशत तक की छूट भी दे रहे हैं। आलू में ये सिस्टम स्प्रिंकलर के के अलावा जो ड्रिप सिस्टम है, इसके द्वारा अगर आलू उत्पादित किया जाता है तो आलू की गुणवत्ता तथा उसकी उत्पादकता में बहुत अधिक वृद्धि होती है। किसान को हम लोग मोटिवेट कर रहे हैं कि इस योजना का लाभ लें और अपने खेतों में drip system, mini sprinkler system के माध्यम से गुणवत्ता को बढ़ाएं, उत्पादकता को बढ़ाएं, जिससे किसानों का उत्पाद प्रदेश के बाहर, देश के बाहर निर्यात हो। आलू हमारी मुख्य फसल है। प्रदेश में लगभग छः दशमलव नौ तीन लाख हेक्टेयर में आलू का खेती की जा रही है, जिससे लगभग दो सौ बयासी लाख मैट्रिक टन आलू उत्पादित होता है। प्रदेश का जो आगरा मंडल है, कानपुर मंडल है, मेरठ मंडल है तथा अलीगढ़ मंडल, ये आलू के लिए मुख्य उत्पादन क्षेत्र है। यहाँ के किसानों का आलू तथा इसकी गुणवत्ता काफ़ी अच्छी है। इसको और अच्छा बढ़ाने की आवश्यकता है। जो हमारा centre of excellence for potato स्थापित हो जाएगा, इसके बाद वहाँ द्वारा जो हमारे जो आलू की प्रजातियाँ हैं, उन्नतशील जो एक्सपोर्ट वैरायटी या प्रसंस्कृत जो किस्में हैं, उनकी बीजों को उत्पादित कर किसानों को उपलब्ध करा करके इस क्षेत्र में बढ़ावा मिलेगा। आलू के किसानों को उसकी लागत मूल्य अच्छा मिले। कभी-कभी आलू इतना नीचे गिर जाता है कि किसान की उत्पादन लागत भी नहीं निकलती। उसको सही दिलाने के लिए आलू का भंडारण की क्षमता एक समस्या बनी रहती थी। विगत कई वर्षों में इस विशेष प्रयास द्वारा प्रदेश में 2000 से ज़्यादा शीतगृह स्थापित कराए गए हैं, जिसके माध्यम से आज लगभग 170 लाख मैट्रिक टन आलू की उत्पादन क्षमता का विकास हुआ है। इसको धीरे-धीरे और बढ़ा रहे हैं। इसको बढ़ाने के लिए निजी क्षेत्र में किसानों को या उद्यमियों को 5000 मैट्रिक टन की क्षमता वाले शीतगृहों को हम 35% तक का उसकी लागत का अनुदान दे रहे हैं। इससे ज़्यादा 5000 से ऊपर के 10000 मैट्रिक क्षमता के जो भी कोल्ड स्टोरेज स्थापित हो रहे हैं वो एनएचबी द्वारा फंडेड है, वहाँ भी 35% छूट मिल रही है। इसके माध्यम से हमारे प्रदेश में आलू भंडारण क्षमता का भी अच्छा विकसित क्षमता विकसित हुई है। बाजार में पिछले कई वर्षों से प्रयास करते रहे। विगत वर्ष बायर्स सेलर मीट जब हुई थी उसके प्रयास में हमारे प्रदेश से नेपाल, मलेशिया, दुबई तथा कतर के देशों में आलू निर्यात हुआ। इस साल की इस बायर्स सेलर मीट के माध्यम से हमें उम्मीद है कि हम और अधिक देशों में, प्रदेश के बाहर भी आलू को निर्यात करने में हम सफल होंगे, ऐसी हमें संभावना है। और इस मीटिंग के बाद जो भी बात निकल के आएगी उसके हिसाब से हम लोग आगे की रणनीति तैयार करेंगे। धन्यवाद।
सभी को मेरा नमस्कार। आ, मैं आलू कहूँ तुम मोहब्बत समझना। नमस्कार, मेरा नाम रितेश है और मैं Siddhi Vinayak agri processing private limited company में काम करता हूँ। ये कंपनी आलू के क्षेत्र में तमाम वो काम करती है जो संभव है। 2008 से ये कंपनी कार्यरत है। 2008 से ये कंपनी कार्यरत है और अगर संक्षिप्त में मैं आपको बताऊँ तो हमारा तीन विभाग है। एक एग्री डिवीजन है जिसमें हम आलू के बीज का उत्पादन और उसका विपणन करते हैं, आलू को खरीदते हैं और उनको तमाम प्रोसेसर्स, इंस्टीट्यूशनल रिटेलर्स और एक्सपोर्ट मार्केट में मार्केट करते हैं। इसके अलावा हमारा एक इंजीनियरिंग डिवीजन है जो कि फूड इंजीनियरिंग डिवीजन है, जो कि तमाम तकनीकी तौर पर जो प्रोसेसर हैं उनको सहयोग करता है, फैक्ट्री लगवाता है आलू की और तमाम अदर स्नैक्स की। और तीसरा हमारा जो डिवीजन है वो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट और ब्रांडेड प्रोडक्ट है। आलू जब तक आलू के तरह बिकेगा तब तक किसान व्यथित रहेगा। आम आम के तरह नहीं बिकता है, आम लंगड़ा बिकता है, दशहरी बिकता है, अल्फांसो बिकता है। जिस दिन आलू ज्योति के तरह, विनर के तरह, करिश्मा के तरह बिकने लग जाएगा, किसान पैसा कमाने लग जाएगा। तो इस इस मंशा के साथ हमने इस विभाग की स्थापना की थी, जो dried potato chips, dried potato sticks, starch flakes के अलावा ब्रांडेड आलू के Late blight जो पछेती झुलसा का रोग है वो काफ़ी बढ़ता जा रहा है। ऐसे ही एक वैरायटी साइरस है जो कि पछेती झुलसा प्रतिरोधक है, वो उसमें सब, सबसे बाद में उसमें पछेती झुलसा लगेगा, अगर लगेगा भी तो। तो तमाम ऐसे नई वैरायटियों को हमको लेके आना होगा जो ना सिर्फ जल बदलते जलवायु के अनुसार हो, उसका यील्ड अच्छा हो और वो मार्केट के लिए भी उपयुक्त हो। गणेश और साइरस दोनों डुअल पर्पस वैरायटी है, वो अगर प्रोसेसर लेगा तो अच्छी बात, नहीं प्रोसेसर लेगा तो वो मार्केट में बिकेगा। तो इस तरीके से ये, और चूंकि क्लाइमेट के वजह से, पुरानी वैरायटियों के वजह से किसान का रिस्क प्रोफाइल इतना बढ़ जाता है, खेती का रिस्क प्रोफाइल इतना बढ़ जाता है, इसलिए आमतौर पे हम देखते हैं कि किसानों के बीच में फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स, चाहे लोन हो चाहे इंश्योरेंस हो, उसकी सुविधा बहुत कम है, क्योंकि कोई भी रिस्क ज़्यादा नहीं लेना चाहेगा जो भी इंश्योरर है। तो ज़रूरत है कि हम तकनीक को आगे बढ़ाएं जाकि किसानों का एक सन्मुख विकास हो पाए। इसमें मैं बताऊं, हमने अभी तक 22 वैरायटियां इंपोर्ट की हैं, जिसमें 6 वैरायटी को हम कमर्शलाइज कर चुके हैं और 8 वैरायटी अगले 2 साल में हम लॉन्च कर देंगे, जबकि 8 और वैरायटी लगभग हमने पिछले साल ही इंपोर्ट की है। इन 6 वैरायटियों में एक वैरायटी ऐसी भी है जो मैंने बताया कि वो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, उसको डायबिटीज़ के रोगी खा सकते हैं, national institute of nutrition management द्वारा प्रमाणित है। तो ऐसे तमाम वैरायटियों को हमको आगे लेके आना होगा जाकि किसानों का विकास हो सके और मार्केट बन पाए। अभी एक बहुत बड़ा मार्केट सेगमेंट है जैकेटेड पोटैटो का, जो भारत में पाया ही नहीं जाता। क्यों? क्योंकि हमारे पास वैरायटी ही नहीं है कि जैकेटेड पोटैटो हम खा पाएं। हमारी वैरायटी जो नाइके है, इसके तहत हम जैकेटेड पोटैटो का ब्रांड भी आने वाले समय में लॉन्च करेंगे। तो और आलू एक ऐसी फसल है जो भारत, जो विश्व में से तीसरे सबसे बड़ी है, भारत में तीसरे सबसे बड़ी फसल है, इसको हम नकार नहीं सकते, इसको अनदेखा करके नहीं चल सकते। और बदलते जलवायु के हिसाब से कब अचानक ये फसल हमारा दुख का कारण बन जाएंगी, हम ये देख भी नहीं सकते। कई सारे ऐसे पॉकेट्स हैं, हसन में आज एरिया कम होते जा रहा है क्योंकि उनको वैरायटी नहीं मिल रही है, उनका विंडो छोटा होते जा रहा है। तो बदलता जलवायु बहुत ज़रूरी है कि हम इस पर नज़र रखें और इस बदलते जलवायु के अनुरूप अपने खेती के कामकाज, प्रैक्टिसेस में, वैरायटीज़ में, मार्केट में बदलाव करें। मैं दिखाना चाहूँगा, ये हमारे किसान हैं, इसमें वॉल्यूम आ सकता है क्या, जो जिन्होंने बुलंदशहर में विनर वैरायटी लगाई है और ये एक 90 से 100 दिन की वैरायटी है।
कौन सी वैरायटी लगाई है आपने? कौन सी कंपनी की? अच्छा, कितने एकड़ में लगाई है इसने आपने ये फसल?
संभव है?
ये मेरे मेरे पास दस आठ एकड़ में है और ये मैं तो पिछले साल भी लगाई थी, बहुत अच्छी वैरायटी है।
अच्छा। जी।
इस बार आप क्या उम्मीद कर रहे हैं?
इसमें अच्छी पैदा की उम्मीद है और साइज़ आपके सामने है फोर्टी प्लस।
और फसल में कोई रोग वगैरह?
फसल आप फसल भी एकदम ओके है, कोई वायरस या कोई वो भी नहीं है। Blight वाइट ये अस्सी प्लस मतलब पचासी नब्बे दिन की फसल मानो।
कितने दिन की हो गई है आपकी फसल? अच्छा जी।
हाँ।
मतलब आपको ये वैरायटी बहुत अच्छी लगी है।
हाँ कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया।
तो ये ऐसी फसल है जो जो किसान कह रहा है कि बाकी जो समकालीन फसलें हैं, जो समकालीन वैरायटी हैं, उससे अच्छी यील्ड इसकी आ रही है। बुलंदशहर में है, भुवनेश जी इनका नाम है, इनको भी आज आना था, किसी कारणवश वो आ नहीं पाए। मैं ज़रूर चाहूँगा कि जो किसान भाई यहाँ पे हैं वो जाएं वहाँ पे और वो उन फसलों को देखें, खेतों को देखें। ये सफ़ेद रंग की वैरायटी है जो कि ना सिर्फ खाने के उपयुक्त है बल्कि प्रोसेसिंग में भी उतना ही बढ़िया रिजल्ट देती है। तो जब हम मार्केट बढ़ाएंगे अपना और उसका डिमांड बढ़ेगा तो उसका प्राइस भी उस किसान को ज़्यादा मिल सकता है, उसके पास ऑप्शन ज़्यादा होगा। अगर मैं बात करूं तो इसी तरीके से UP में हम जो काम कर रहे हैं, हम UP में हमारे एक एंटरप्रेन्योर हैं जिनके साथ मिलके उनको हमने ड्राइड पोटैटो चिप्स सब लोग खाते हैं, हमारे घर में बनता था पहले, जो अब बनना बंद हो गया है। तो ड्राइड पोटैटो चिप्स का बहुत बड़ा मार्केट है। UP में एक एंटरप्रेन्योर के साथ मिलके हम हमने उनको मशीनें दी जाकि क्वालिटी स्टैंडर्डाइज किया जा सके और उनको स्केल में लाया जा सके, और उनका पूरा का पूरा जो आलू हम उनको वैरायटी देते हैं, स्पेशल वैरायटी जिससे ड्राइड पोटैटो चिप्स अच्छा बने, वो ड्राइड पोटैटो चिप्स बना के हमको वापस बेचते हैं। हमको आगे बढ़ना होगा और आप लोगों में से ही लोगों को आगे आना होगा, बोलना होगा कि हमको भी बताओ, हम भी कर सकते हैं। तो ये माइक्रो एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट का एक पायलट प्रोजेक्ट जो हमने किया है UP में, और हम चाहेंगे कि इसको और रेप्लिकेट कर पाएँ और लोगों के साथ में UP में ही। हॉफेड का, इंडस्ट्री डिपार्टमेंट का कि आ, उनके माध्यम से हमको लैंड भी एलोकेट हो गया है और हम बहुत होपफुल हैं कि आने वाले एक से डेढ़ साल में एक integrated comprehensive potato processing cluster को डेवलप कर पाएँ। ये वन ऑफ इट्स काइंड होगा भारत में, क्योंकि इसमें सब तरीके के आलू को हम खरीद पाएंगे। हम ये नहीं आपको बोलेंगे कि हम छोटा खरीदेंगे बड़ा नहीं खरीदेंगे, क्योंकि छोटे आलू का हम कुछ और बना देंगे, बड़े आलू का चिप्स बन जाएगा, जो सड़ रहा है आलू उसका स्टार्च बन जाएगा। तो ये एक ऐसा चीज़ है, मिल्क के बाद आलू ही एक ऐसी फसल है जिसकी एक एक इंच को वैल्यू कन्वर्ट करके उसके वैल्यू को सेव किया जा सकता है, जो अभी लूज हो जाता है मार्केट में। बड़ा आलू व्यापारी खरीद के ले गया, छोटा आलू किसान के खेत में ही सड़ गया या कोल्ड स्टोर में सड़ गया, इस तरीके से होता है। तो कहीं ना कहीं आलू में बहुत संभावनाएं हैं कि तकनीक को अगर हम लाएं तो आलू में हम पैसा बना सकते हैं, पैसा बचा सकते हैं। और हमारा उद्देश्य यही रहना चाहिए कि हम रोटी के टुकड़े को जो साइज है उसको बढ़ा बड़ा कैसे करें, है ना।
मैं अगर बात करूँ तो हमने पिछले साल से ये शुरू किया था और उम्मीद उम्मीद करते हैं कि इस साल भी हम UP से भारी मात्रा में Middle Eastern, South Eastern Asian countries को हम एक्सपोर्ट करेंगे। पिछले बार हमने काफ़ी अच्छे मात्रा में एक्सपोर्ट किया था। अगर मैं आपको बताऊँ कि UP में हम क्या करते हैं तो हमने अपनी वैरायटी इंट्रोड्यूस की है। हम उन वैरायटीज़ को बाई बैक भी करते हैं, प्रोसेसर्स के यहाँ हमने मशीनें यहाँ लगाई हैं और इसके अलावा हम लगभग 15 से ज़्यादा राज्यों में किसान डिस्ट्रिक्ट्स में किसानों के साथ काम करते हैं और हम पोटेंशियल रखते हैं कि चालीस हज़ार टन से ज़्यादा आलू का क्रय विक्रय हम इस राज्य में आपके माध्यम से कर पाएँ। यहाँ पे हम सोशल सेक्टर कंपनीज के साथ भी काम करते हैं, जैसे टाटा ट्रस्ट हो गई, पानी है, ग्रामीण डेवलपमेंट सर्विसेज है, ऐसे करके जीडीएस है, ऐसे करके और भी कई सारी संस्थाएं हैं जिनके माध्यम से हम बहुत तेज़ी से किसानों तक पहुंच सकते हैं। वेस्टर्न UP में इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर ईस्टर्न UP में खास तौर पे हम सोशल सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलके जो ट्रस्ट गैप है उसको ब्रिज करने की कोशिश करते हैं।